हाँ फ्रेंड्स, बहुत से दिनों से जो है मैं कुछ सर्वे कर रही हूँ डिलीवरी बॉय पे और डिलीवरी कुरियर सर्विस पे या फिर जो भी हमारी 3PL courier service है उन पे। तो बहुत सारे सप्लायर के जो है मुझे इसमें क्यूरीज नजर आई है, जो कि उनके काफ़ी सारे मिस्टेक भी हुए हैं, किसी को बहुत ज़्यादा लॉस भी फेस करना पड़ रहा है। तो वही जो मिस्टेक्स है आज मैं आपके साथ में यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ। आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो एंड तक आप मेरे साथ में बने रहिए। और अगर आप भी ऐसे कुछ गलतियां कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको जो है इन्हें अवॉइड करना है। टाइम पे आप अलर्ट हो जाइए और आपके बिजनेस को जो है आप लॉस होने से बचा सकते हैं। कुछ सप्लायर मुझे ऐसे मिले हैं जिनका कहना था कि मैम हम जो है सेम डे पे प्रोडक्ट कुरियर बॉय को हैंड ओवर कर रहे हैं, फिर भी जो है वो प्रोडक्ट रेडी टू शिप से जो है शिपिंग टैब में नहीं जा रहे, तो ऐसा क्यों हो सकता है? तो इसके पीछे जब मैंने उनको पूछा तो यही रीजन था कि कभी-कभी जो है कुरियर बॉय उनके सामने प्रोडक्ट को स्कैन नहीं कर रहा है, वो प्रोडक्ट लेके जाता है और प्रोडक्ट जो है उनके ऑफिस में स्कैन करते हैं। इससे जो है प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा लेट जो है वहाँ पे स्कैनिंग का इश्यू आता है। और जब भी आप उनको प्रोडक्ट हैंड ओवर कर रहे हैं तो आपको जो है मोस्टली ध्यान में रखना है कि उनको कहना है कि आप जो है स्कैनर यहाँ पे लेके आइए, आपके सामने आपके सभी प्रोडक्ट जो है उनको स्कैन करने को लगाना है, देन ही आपको जो है प्रोडक्ट हैंड ओवर करना है। अगर कुरियर बॉय आपके सामने प्रोडक्ट स्कैनिंग करने से मना करता है तो आपको जो है आपके पिकअप मैनेजर को तुरंत जो है वहां पे इन्फॉर्म करना है, जो कि काफी सारे सप्लायर ये नहीं करते। इससे जो है बहुत सारे पार्सल भी उनके लॉस्ट हो जाते हैं, क्योंकि विदाउट स्कैनिंग पार्सल जो है वो डिलीवरी बॉय को हैंड ओवर करते हैं।